नमस्का, तो आज आपे हम जोमोटो स्टॉक के बारे में बात करेंगे और लेटेस अब देखेंगे और लेटेस नुज भी चेक करेंगे जोमोटो के लिए तो जोमोटो में आज फिर से हलके सी गराउट होती भी दिकाई दे रहे तो यहां पर आप लोग नजर डालोगे तो Zomoto ने पिछले एक साल में काफी बड़े रिटर्स दिया है पिछले पास सालों का आप लोग चार्ट डेखोगे तो यहां पर आप देख सरही है जो हाई बनाता है 170 के करीबन Zomoto का तो जो हाई था यहां पर आप देख सेथिकी ब्रेक आउट हो जो गाईश और यहां पर निच्छी की तरफ भी आता है श्टॉक तो 170 लेवल जो एज एज सपोर्टीव एक्ट हो जाएगा Zomoto Company has disclosed that it has been served with a service tax demand and penalty order exceeding 184 crore for the period from October 2014 to June 2017. The company said that it plans to contain the order before suitable authority demand order pertains to the non-payment of service tax on specific sales conducted by the company's foreign subsidiaries and the branches to its customers situated outside India. As revealed in a late night regulatory filing by Zomoto तो इती latest news जो है पर प्रॉब्लम चालो है क्योंकि यहाप आप देख सेथिके फ्रूर 2018 में यहाप जेश्टी बिल्स थे 91 crore के उसकी news आई फिर उसके बाद जो है इत अगरिवन 2014 से 2017 के tax period की बात होती भी दिखाई देरे अभी भी Zomoto के अंडर तो यहाप आप देख सेथिके Zomoto नीचे भी आता है तो 170 level as a supportive act हो जाएगी